This is going to be a super bumper weekend video guys, क्योंकि यहां पर हम बात करेंगे डिक्सी की, डोज कॉइन की, ऑल्ट कॉइन्स की, बिटकॉइन डोमिनेंस की और भी बहुत सारी चीजें। बिफोर दैट हमारे इस हफ्ते के गिव अवे विनर हैं पिंटू चावड़ा ट्रिपल टू थ्री। पिंटू चावड़ा काफी एक्टिव है चैनल पर, जैसा आप देख सकते हैं। आपने अपने प्रश्नों पर पिंटू चावला जी के कमेंट्स भी पढ़े होंगे। तो ये हमारा जो मूल सिद्धांत है कि कम्युनिटी की हेल्प करना, उस पर ये खरे उतरे हैं। आप भी जीत सकते हैं, वीडियो अंत तक देखिएगा। तो गाइस, कल जो है हमने दो दिन पहले युद्ध की घोषणा कर दी थी, चीजें अच्छी हुई, उसके बाद हमारी आवाज में और ज्यादा प्रोत्साहन आया। कल की परसों की तीन दिन की वीडियो बहुत प्रॉमिसिंग थी and you have seen that what has happened. Bitcoin has broken a very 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 critical resistance level. हम उसके बारे में बात करेंगे, हम मनी प्रिंटिंग के बारे में बात करेंगे, हम ऑल्ट कॉइन सीजन के बारे में बात करेंगे, हम प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, एक मिलियन डॉलर के प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, माइक्रो स्ट्रेटजी के बारे में बात करेंगे, बहुत सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। थोड़ी सी वीडियो लंबी होगी, अंत तक देखिएगा, आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है दोस्तों। ये मेरी one of the most exciting, most important, और शायद अगर आप अपने परिवार में किसी को वीडियो दिखाना चाहेंगे तो जरूर दिखाइएगा। I am feeling वैसा जैसे मुझे 2016 में फील हुआ था। I went all in and I made a lot of money in last eight years. अब आपका समय है, अब आपका टाइम है। वीडियो अंत तक देखिएगा, वीडियो को पसंद करने पर लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Now let's start. I have always spoken one thing guys, technicals पे एक मिनट बताएंगे <clears throat> कि अगर हमें ऑरेंज बॉक्स तोड़ना होता है तो हमें कन्विंसिंग कैंडल चाहिए होती है। Can you look at this candle? ढाई तीन हजार डॉलर की ये एक ग्रीन कैंडल थी, उसके बाद भी चलती रही। यस, बिटकॉइन साठ हजार डॉलर से नीचे गिरा। साठ हजार पर हमारा एक टेक्निकल सूचकांक था जिसके बारे में मैं अभी बात करूंगा, और यहां से हम इकसठ हजार से ज्यादा दूर नहीं है। यस, कल की वीडियो में मैंने आपको साठ हजार का बोल दिया था, कल हम अट्ठावन हजार पर थे। परसों मैंने आपको अट्ठावन हजार का बोला था जब हम छप्पन हजार पर थे। Step by step by step चीजें अच्छी दिख रही हैं। Fifty five thousand one hundred proved to be a very good support this time. इस वाले जो डाउन टर्न में हमें पूरी उम्मीद थी कि हम नहीं जाएंगे। मैं बोलता रहा, बोलता रहा, बोलता रहा और आप कहते रहे नहीं, उसने कहा है चवालीस हजार, उसने कहा है अड़तालीस हजार। गाइस, जब आप किसी को शिद्दत से, कन्विक्शन से प्यार करते हैं, अपनी माता को, अपने पिता को, अपनी वाइफ को, तो आप किसी के कहने पर कि नहीं यार वो तुमसे प्यार नहीं करते हैं, आप अपना निर्णय नहीं बदलते हैं। Bitcoin is a strong asset, Bitcoin is like our family member. Bitcoin का इतना बड़ा परिवार है जो उसको बचाने वाला है। How can bitcoin, आप अपने आप से पूछिए कैसे बुल्स बिटकॉइन को पचास हजार से नीचे जाने देते, जो कि उसका ऑलरेडी पांच अगस्त का एक शॉक वाला, एक शॉक फेज आता है तो समझ में आता है कि चलो, अम, जापान ने रेट हाइक कर दिया बिना किसी को बताया, तो अमेरिकी जो जनता है वो थोड़ा सा परेशान होगी, ट्रेडर्स परेशान हो गए, उन्होंने अपने बिटकॉइन बेचे। बट जब तक ऐसा कोई अननोन इशू नहीं आता है, ब्लैक स्वान इवेंट नहीं आता, तब तक क्यों बिटकॉइन पचास हजार पे जाएगा? ऐसे ही लोग बनाते रहते हैं। वैसे ही जैसे अब कुछ लोग कह रहे हैं कि 43% क्रैश आने वाला है एस एंड पी 500 पे क्लिक लेने के लिए। नहीं guys, don't listen to anybody. अगर आप बिटकॉइन में हैं तो I am telling you 2030 एक मिलियन डॉलर। अगर आपके पास आज 50 लाख रुपए हैं, सिर्फ 50 लाख रुपए रख छोड़ें, 2030 में वो 9 करोड़ रुपए बन जाएंगे। I don't think कोई ऐसी गारंटी वाली एफडी पड़ी है मार्केट में, राइट?
कल हमने अट्ठावन हज़ार का जिक्र किया था क्योंकि हम ये लाइन तोड़ रहे थे पिछले वाली वीडियो में। वन डे टाइम फ्रेम पर अगर आप देखेंगे तो हमें कन्विक्शन थी, ये वाली लाइन को भी कन्विक्शन से तोड़ा जा रहा है जो कि काफी लंबे दिनों से चली आ रही एक रेजिस्टेंस लाइन थी डेली टाइम फ्रेम पर। यहां पर भी वैसे हमने 22 अगस्त को भी इस लाइन के ऊपर तोड़ा है, तीन चार पांच कैंडल्स बिताई हैं डेली, बट उसके बाद एक इसको फेक आउट माना जाएगा क्योंकि उसके बाद दो बड़ी रेड कैंडल्स आई और प्राइस को फिर से नीचे ले गई। आ, होप रहेगी कि ऐसी रेड कैंडल रिवर्सल ना करें, otherwise it's not going to be good. But मेरा मानना है इस बारी this time it's different and I will prove you also. There are two three other indicators, दो मिनट और लूंगा टेक्निकल्स पे, उसके बाद हम ऑल्ट कॉइन्स की तरफ चलेंगे। दो तीन और टेक्निकल इंडिकेटर्स ऐसे हैं जो बताते हैं कि शायद हम बाहर आ गए हैं। पहला जो है ऑरेंज लाइन हमारी 50 days SMA, 50 period, 50 days simple moving average, हम उसको पार कर गए। अब लग रहा है कि बिटकॉइन उसके ऊपर सपोर्ट बनाना चाहता है जो करीब करीब उनसठ हजार पाँच सौ के आसपास है। आई होप हम उनसठ पाँच सौ के नीचे नहीं जाएंगे, आई होप हम ये सपोर्ट को बरकरार रखेंगे। So that is one. Next one is sixty one thousand six hundred जो कि हंड्रेड डेज मूविंग एवरेज है, और सिक्सटी थ्री थाउजेंड जो है वो सिक्सटी थ्री नाइन हंड्रेड जो भी कहेंगे वो two hundred days moving average. It doesn't matter, this two will be broken as soon as हम ये 50 डेज के ऊपर अपनी सपोर्ट जो है प्रतिस्थापित कर लेते हैं। अब मैं क्यों कुछ दिनों से 65,000 कह रहा हूं, क्यों मुझे बड़ा विश्वास है? पहली बात है ये बहुत लंबे समय से चला रहा चार्ट है ये भी, राइट, हम काफी समय से फॉलो कर रहे हैं फरवरी से इसको। इसका जो पिनाकल है वो 65,000 के आसपास है। अब मजे की बात यह कि इसका पिनाकल एक समय पचहत्तर हजार पे हुआ करता था, चौहत्तर हजार पे। अब क्योंकि ये ढलती लाइन है, ये ट्रेंड लाइन नीचे की तरफ जा रही है, इसका ऊपर का रेजिस्टेंस जो है वो केवल 65,600 पे रह गया। हमने इसको बड़ी बार भेजने की कोशिश की है, इस बार भी करेंगे। ग्रेविटी वर्क्स, गुरुत्वाकर्षण प्राइस को अपनी तरफ खींचता है, तो प्राइस इसको डेफिनेटली 65 6 पर लेके जाएगा, आज नहीं 10 दिन में। There are risk factors also which will talk about कि अगर 50 बेसिस पॉइंट का रेट कट नहीं आया, 50 बेसिस पॉइंट का रेट कट 50 50 परसेंटेज पे चल रहा है इस समय, तो यहां से हमें रिजेक्शन मिलेगी। बट तब तक मेरा मानना है it will be just a matter of time, maybe 18 सितंबर हम 65,600 पर होंगे। लिख लीजिए, कैप्चर कर लीजिए, क्योंकि रेट कट 50 बेसिस पॉइंट का होना will be a massive news. There could be a buy the rumour sell the news, we will talk about that. And guys it's not that आज मैं बुलिश हूं। Guys do you remember this chart? पूरे 2023 में हम इस चार्ट का डंका बजाते रहे और हमने आपको कहा था कि ये जो हल्का ग्रीन कलर है ये प्री हाल्विंग पंप होता है, वैसे ही आया जैसे हमने बनाया था, उतना ही आया जितने हमने बनाया था, क्योंकि हम, हमें पता है हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, राइट, ये पिछली हिस्ट्री है। और इसके बाद जो ये तो, तोतिया कलर है, पैरेट कलर है, इसमें बुल मार्केट शुरू होती है हर बार। अब ये टील कलर को भूल जाइए जो लेफ्ट साइड पर, राइट वाले पे फोकस कीजिए, क्योंकि मैं बात पुरानी बात का क्रेडिट नहीं लूंगा बार बार, ऐसे लेना चाहिए, क्यों नहीं लें, क्यों ना लें। बट जो राइट साइड वाला पैरेट कलर है, पोस्ट हाल्विंग का जो बॉक्स है, it is always more parabolic than pre halving. ये जो डॉटेड लाइन है ये एक तरह से हाल्विंग का इंडिकेटर है। And I have told you guys, हमने हर बार की तरह प्री हाल्विंग में लेफ्ट साइड में वैसे ही अंत किया जैसे हमें अपेक्षा थी। राइट साइड पर हम थोड़ा सा साइडवेज जा रहे हैं, जितना सब्र उतना ज्यादा फल। Why have suddenly Rohit Sharma become super bullish about alt coins also? क्यों हमने ऑल्ट कॉइन्स के बारे में आपको रिकमेंडेशन देनी शुरू कर दी है?
One more reason, Dixie dollar strength index जब नीचे जाता है क्रिप्टो ऊपर जाता है। गिवन कहां पर जूझ रहा है ये 101, इसका इतना लंबे समय से चला आ रहा, 2022 के जून से लेकर हम अब तक वीकली कैंडल हमने, यानी कि यूक्रेन रशिया की जंग से लेकर अब तक हमने एक बार भी डिक्सी डॉलर स्ट्रेंथ इंडेक्स इसके नीचे नहीं गया। जंग के बाद जब यूक्रेन रशिया की लड़ाई हुई थी तब से डिक्सी स्ट्रांग हो गया था। पास्ट में क्या हुआ है जब डिक्सी, डिक्सी वीक हुआ है, डिक्सी ने हमेशा, देखिए यहाँ पर डिक्सी टॉपल हुआ था 2023 के अंदर, डिक्सी थोड़ा सा नीचे आया था, इतना भी नहीं, अभी अभी के आंकड़े से ऊपर ही था। और उसके बाद बिटकॉइन ने क्या जबरदस्त पंप लिया था। बिटकॉइन ऊपर आपको ये चितकबरी लाइनें दिखाई दे रही होंगी, यहाँ पर डिक्सी टॉपल हुआ <clears throat> और यहाँ पर, यहाँ पर भी डिक्सी टॉपल हुआ था मार्च 2023 में, हल्का सा टॉपल, मतलब यहाँ पर बात करें कि 5-10% गिरना, यहाँ पर तो हिस्टोरिकल बेंचमार्क, हिस्टोरिकल सपोर्ट तोड़ने वाला है 101 का। मैं आपको काफी समय से कहता आ रहा हूं, इमेजिन अगर डिक्सी 80 पर चला जाए, ओ हो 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 हो, bitcoin will be at three hundred thousand dollars guys. अब आंख बंद करके बिटकॉइन की प्रोजेक्शन लगा सकते हैं, मुझसे क्यों पूछते रहते हैं लाइव में आकर कि बिटकॉइन कहां जाएगा। It is all a matter of money printing, dollar strength, USA, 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 simple. और यूएसए में डॉलर दबाव में है, 101 टूटा सपोर्ट तो वो गुरुत्वाकर्षण उसको अपने अगले सपोर्ट पे खींचेगा जो कि नाइंटीज में है, and that will help us take bitcoin closer to hundred thousand dollars. And that is not just true for bitcoin, it is true for S and P 500 also. अब राइट साइड पे डिक्सी का चार्ट देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और जब जब डिक्सी बॉटम करता है रेंज में, जब जब वो डंप लेता है वीकली टाइम फ्रेम पर, बिटकॉइन तभी उसका सीरीज रिसेंट लोकल हाई आता है। और just look at the right side, कितनी तेजी से डिक्सी नीचे गिरता आ रहा है। तो यहां पर डिक्सी हमें डॉलर स्ट्रेंथ इंडेक्स पूरा इंडिकेशन दे रहा है, बल्कि यहां पर थोड़ा सा मैं कहूंगा कि डाइवर्जन हुआ है कि डिक्सी काफी नीचे गिरा है, बट बिटकॉइन ने उतनी ज्यादा पंप नहीं लिया। बिटकॉइन जस्ट अभी जुम्मा जुम्मा पंप होना शुरू हुआ है। Rally are rally is just around the corner guys. This chart is very simple, थोड़ा सा, अ, क्लटर्ड है बट बहुत सिंपल। अगर आप स्क्रीनशॉट लेकर अपने घर वालों को दिखाना चाहें कि क्यों आप 2 लाख रुपए इस समय बिटकॉइन में लगाना चाहते हैं, क्यों आप 5 लाख रुपए की बिटकॉइन खरीदना चाहते हैं, यदि आ-, यदि आप थोड़े से रईस हैं तो क्यों आप एक पूरा बिटकॉइन आज खरीदना चाहते हैं, because this is the best FD that you can make guys, period. You can tell it to your parents, you can tell it to your friends कि भैया इस समय अगर तूने बिटकॉइन नहीं खरीदा तो फिर मैं आके तेरे को एक साल बाद बोलूंगा कि ठेंगा देख ले। I am telling you with that much of confidence. S and P 500 is also looking bullish. Dixie नीचे जाएगा तो एस एंड पी 500 ऊपर जाएगा ही, बट बिटकॉइन इतना ऊपर नहीं गया है। तो पहले पैसा जा रहा है डिक्सी के अंदर, फिर जाएगा बिटकॉइन के अंदर, जो कि जा भी रहा है बिटकॉइन। ऐसी बात नहीं है बिटकॉइन इतना निराश नहीं कर रहा है हमें। बिटकॉइन 50,000 से 60,000 आ गया, ठीक ठाक है, 70,000 भी चला जाएगा। 65 का तो मैंने टारगेट आपको दे ही डाला है, but I am telling you guys this is the time to tell bullish. I can tell you so many charts which are shouting out Shouting out bull run, shouting out bull run right now, क्योंकि मैक्स पेन हो चुका है, लोग परेशान हो चुके हैं, लोग क्रिप्टो को गालियां देते हैं, रोज सबको गालियां देते हैं, यूट्यूबर्स को गालियां देते हैं कि क्रिप्टो खत्म है, स्कैम है, ये है, वो है। अब तो मेरे भी मीम खत्म हो गए हैं जो मैंने ऑल्ट कॉइन्स के बारे में बनाने शुरू किए थे कि मैटिक के बारे में बना दिया, फेच के बारे में बना दिया, एडा के बारे में बना दिया, कितने मतलब सारी क्रिएटिविटी थर्टी एट ईयर्स की मेरी खत्म हो चुकी है। बट मुझे लगता है वो क्रिएटिविटी खत्म, वो फ्रस्ट्रेशन खत्म, वो मनी प्रिंटिंग शुरू, वो डिक्सी का गिरना शुरू, वो यूएस का इलेक्शन आना, that shows guys that if you are invested in altcoin, just stay invested. That doesn't mean that you do 5x, 10x trade right now. No, I don't think you really need to take that kind of risk. इस बुल मार्केट में आपको रिस्क लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी guys. You will anyways mint money. You will mint money. ये वो वाले समय आने वाले हैं अगले एक दो महीने में जहां पे कुछ ऑल्ट कोइन एक दिन में चालीस चालीस परसेंट अप जाते हैं। And you will see guys, you will come back and thank me. I been telling you, lot of people have been continuously bearish, bearish, bearish. I been bearish about altcoin, I been bullish about BITCOIN, क्योंकि देखिए गया वो फिफ्टी थाउजेंड के नीचे नहीं गया ना, क्योंकि बिटकॉइन का fifty thousand dollars, I have told this months and months and months before कि इस हिस्टोरिकल बुल साइकिल का फिफ्टी थाउजेंड बॉटम होगा और हम ऑलरेडी उसको टेस्ट कर चुके हैं। उसको एक बार बहुत जोर से टेस्ट कर चुके हैं, एक बार हल्के से टेस्ट कर चुके हैं, एक बार दूर से डरा चुके हैं। And guys, if you think I am bullish, if you think I am bullish, just look at our trades guys, look at our trades. हमारा एक ट्रेड जो ऑलमोस्ट लिक्विडेट हुआ था, I am admitting here, पांच अगस्त को जब बिटकॉइन जो फोर्टी नाइन थाउजेंड के आसपास चला गया था, हमारा ऑलमोस्ट लिक्विडेट हुआ, हमने इसे बचा लिया। बट जो हमने उस समय नया ट्रेड खोला फिफ्टी वन थाउजेंड पे, look at the profit right now, we are almost sitting on बारह लाख रुपए का प्रॉफिट, चौदह हजार एक सौ चौहत्तर डॉलर का प्रॉफिट, छप्पन percent profit, risk free, risk free, क्योंकि टाइमिंग अच्छी थी। दूसरे वाले ट्रेड की टाइमिंग बुरी थी तो हम उसका खामियाजा भुगत रहे हैं। बट मैं आपको बता दूं गाइस, जैसे ही हम ऑल टाइम हाई पर जाएंगे पचहत्तर हजार पर, this will be severely profitable. Not just this, look at this, जो हमने हमारे BITGET पर जो हमारे ट्रेड है, नया ट्रेड सिर्फ लास्ट सात दिनों में हमारे सब्सक्राइबर्स ने, मैंने नहीं, सब्सक्राइबर्स ने बहत्तर हजार डॉलर का प्रॉफिट बनाया है, लाइफ टाइम तीन लाख डॉलर का बनाया है। मेरे प्रॉफिट से ज्यादा, मेरा टोटल बॉट प्रॉफिट है दो लाख पैंसठ हजार डॉलर का BITGET पर। बारह सौ बावन लोगों ने मुझसे ज्यादा प्रॉफिट बनाया। ऑब्वियसली मेरा ट्रेड थोड़ा बड़ा है, हमारी टाइमिंग थोड़ी अच्छी है। This is BitGet, I was showing you OKX there. But more importantly guys, I am destined to make, हम लोग बिल्कुल यहां पर तैयारी कर चुके हैं एक मिलियन डॉलर का इस साल में प्रॉफिट बनाने की, जो हमने आपको वादा किया था। You are tracking it. हम कुछ यहाँ OKX का जोड़ेंगे, कुछ हम BITGET का जोड़ेंगे, जो मेरा प्रॉफिट है राइट साइड पे नहीं देखिए, लेफ्ट साइड पे देखिए, राइट। ठीक है, ये ट्रेड थोड़े से ज्यादा लंबे चले, no problem, but I am going to prove, जो हमारी एक्सेल शीट भी डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, we will make one million dollar of profit with one chance only of getting liquidated. वो भी जो मेरा सिद्धांत है कि अपने पास थोड़े बहुत यूएसडीटी रखिए, उससे हमने उसको बचा लिया। But that bot has proven to be, अब, अब मैं हाल ही फिलहाल मैं आपको बॉट खोलने के लिए नहीं कह रहा हूं, क्योंकि <clears throat> I think it's little मतलब हम बॉटम हंट करते हैं। Maybe when there'll be a crash we will start a bot again, maybe when we will get to hundred million, one million profit, हम इस बॉट को क्लोज भी कर देंगे। तो आपके लिए मैं इसलिए नए मौके लेकर आ रहा हूँ क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा पर, दूसरे यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम ऑल्ट कॉइन से संबंधित, छोटे ट्रेड से संबंधित हर तरह से ट्रेड जो है वहां पर ले रहे हैं और वहां पर भी बहुत सारा प्रॉफिट बन रहा है। तो ये वीडियो आप जरूर देखिएगा डिस्क्रिप्शन में, जहां पर हमने अभी तक सात लाख डॉलर कैसे बनाए उसका है, और कैसे बॉट लेते हैं उसका है विवरण पूरा, और साथ ही साथ इन बॉट्स को कैसे आप स्टार्ट कर सकते हैं उसके लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। माय सजेशन इज, अगर आपने अभी तक बॉट ट्रेडिंग नहीं करी है तो फिर फोमो मत करें, फिर बढ़िए क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल पर, वहां पर मैं आपको बिटकॉइन, सोलाना इस तरह के सेफ कम वैल्यू के ऑल्ट कॉइन्स की सजेशन देता हूँ। पेट्रियन वगैरह भी आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। So that is that is what primarily हमारे बॉट्स के लिए चल रहा है। आई एम वेरी श्योर अगले तीन महीने में हमारे बॉट पर वन मिलियन डॉलर का प्रॉफिट आप देखेंगे। अगर मैं लिक्विडेट भी हुआ तो आपको दिखाऊंगा, मैं उसको लिक्विडेशन को सेव भी करूंगा तो आपको दिखाऊंगा। तो ये वन क्लिक बॉट सेटअप है जिसको आप देख सकते हैं। अब गियर बदलते हैं, थोड़ा सा रिस्क बढ़ रहा है, अच्छी बात भी है बुरी बात भी है इसमें कि 50 बेसिस पॉइंट का रेट एक्सपेक्ट करने वाले, cut rate, cut off rate expect करने वाले लोगों की संख्या पचास प्रतिशत चल गई। गाइस तालियां। इससे ज्यादा कोइंसिडेंस क्या हो सकता है कि हमारी वीडियो बनाने के समय CME Fed watch tool 50-50 हो गया है। In a way it is a good news कि ज्यादा से ज्यादा लोग अब 50 बेसिस पॉइंट रेट कट मान रहे हैं। 50 basis point rate cut is very very good, but in other way अगर 25 बेसिस पॉइंट रेट कट ही हुआ, market is pricing in for 50 basis point, market तैयारी कर रही है 50 बेसिस पॉइंट 0.5% के रेट कट की, और यहां हो गया अगर 25 तो मार्केट में थोड़ी सी गुलाटी आएगी। Be careful, don't take excessive leverage trades guys, be very very careful. अगर आपके एक्सेसिव लीवरेज ट्रेड्स हैं तो मैं आपको प्रॉफिट के टारगेट्स दे चुका हूं, प्लीज अपने प्रॉफिट भी बुक करने का जो है प्लानिंग बना लीजिए। Nobody has gone bankrupt booking profits. मैं हमेशा कहता हूं कोई भी प्रॉफिट बुक करके कंगाल आज तक नहीं हुआ है। प्लीज बी केयरफुल गाइस। अगर आपके प्रॉफिट ठीक ठाक हैं तो थोड़े थोड़े प्रॉफिट बुक करते रहें। That is my that is my advice to you, please very sincere advice, क्योंकि 50 बेसिस पॉइंट रेट कट हो गया तो फिर भी अच्छा है, हम पैंसठ हजार की तरफ जाएंगे, बट अगर 25 बेसिस पॉइंट रेट कट हो गया और मार्केट कर रही है अपेक्षा 50 की, then it's not going to be very pleasant sign for the crypto market, right? और प्लेजेंट तो छोड़िए, हमारे ये भैया तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहे। 18,300 बिटकॉइन और खरीद डाले इन्होंने 1.1 बिलियन डॉलर के, 1.11 पूरा नेल्सन राउंड फिगर इन्होंने 1.11 के लिए है, 60,000 के प्राइस पर लिया है, थोड़े से हायर प्राइस पर लिया है, राइट? तो ऑब्वियसली थोड़े समय पहले खरीदा होगा इन्होंने, जो भी है, बट इनको फर्क नहीं पड़ता। That is how bullish Michael Saylor is. और दोस्तों मैं आपको यहाँ पर चेतावनी दे दूं, माइकल सेलर तो बुलिश है ही है, मैं भी बहुत ज्यादा बुलिश हूँ बिटकॉइन डोमिनेंस के लिए। The reason I have been stopping you, मैं आपको रोकता आ रहा हूँ पिछले 8 महीनों से बिटकॉइन खरीदने, ऑल्ट कॉइन खरीदने के लिए, सेलेक्टिव ऑल्ट कॉइन्स के बिना लॉन्ग टेल शिट कॉइन्स खरीदने के लिए जिनके आपको अता पता नहीं है बिकॉज ऑफ बिटकॉइन डोमिनेंस। अभी भी बता रहा हूं, अगर आप शिट कॉइन्स में हैं जिनका आपको यूज केस नहीं पता कि वो दुनिया में क्या चेंज ला रहे हैं, अगर डोमिनेंस 60 परसेंट जाती है you will be under trouble. I hope कि 58.15 से बिटकॉइन की डोमिनेंस रिजेक्शन ले ले, वापस आ जाए, but if it keeps going up then you will be under trouble. In simple, अगर आपके पोर्टफोलियो में कुछ बिटकॉइन नहीं है तो आप बहुत ज्यादा बड़ी गलती कर रहे हैं, ज्यादा बड़ी गलती, बिकॉज कोई इस बात को दरकिनार नहीं कर सकता है कि 60% bitcoin dominance, 70% bitcoin dominance is also pretty much possible. Remember guys, S and P 500 में इतना पैसा जा रहा है, बिटकॉइन में नहीं आ रहा है। क्यों? क्योंकि मार्केट पहले सेफ जगह जाती है। सेकंड सेफ जगह एस एंड पी 500 के बाद होगी bitcoin. Why would institutions go to altcoin? They might pump money, शायद वो पैसा पानी की तरह बिटकॉइन में डालेंगे और बिटकॉइन की डोमिनेंस बढ़ेगी, ऑल्ट कॉइन्स को शायद उतना फायदा ना हो। ऑल्ट कॉइन्स को थोड़ा फायदा होता हुआ मुझे यहां से दिखाई दे रहा है। जैसे जैसे डोज कॉइन ऊपर जाता है, ऑल्ट कॉइन मार्केट ऊपर जाती है। लेफ्ट साइड पे आपका पिछली बुल मार्केट का स्टेटस है और राइट साइड पे आपका इस बुल मार्केट का स्टेटस है। अगर आप देखेंगे दोनों स्टेटस एक जैसे ही लग रहे हैं। पहले बहुत ज्यादा पेनफुल बियर मार्केट थी, उसके बाद कंसोलिडेशन थी, उसके बाद एक फेक आउट वाला पंप था, उसके बाद बड़ा डंप था, राइट, और उसके बाद जो बुल साइकिल स्टार्ट हुई थी, ये वो, ये वो कंसोलिडेशन वाला फेज है। ये फेक पंप है, ये फेक पंप के बाद डंप है जो कि 6-7 महीने चलता है, जो खत्म कर देता है आपको एकदम से अंदर से, उसके बाद पंप आता है। ये कंसोलिडेशन रेड कलर का पैच हो चुका है, फेक पंप अप्रैल में आ चुका है जब सारे मीम कॉइन्स ने पंप किया था, राइट। और यहाँ पर अब बुल साइकिल ऑल्ट कॉइन्स की शुरू हो सकती है, क्योंकि डोज कॉइन जैसा रिस्की ऑल्ट कॉइन हमेशा शुरुआत करता है, but we could still be 1 month away, so be careful. Bitcoin dominance का रिजेक्ट होना बहुत जरूरी है। I am keeping both of my eyes on bitcoin dominance, और मैं पेट्रियन पर लगातार शेयर करता रहता हूं इसलिए कि बिटकॉइन डोमिनेंस से बच के रहना, ये किसी की सगी नहीं है, ये किसी की सगी नहीं है गाइस, बहुत केयरफुल रहना, right. So Chinese 10 year treasury yield को का अगर हम स्टॉकेस्टिक आरएसआई देखें नीचे की तरफ कि चाइना में जो 10 साल की ट्रेजरी यील्ड पे कितना पैसा मिलता है, जब जब वो बॉटम होता है बिटकॉइन बॉटम होता है, जब जब वो ट्रेजरी यील्ड ऊपर जानी शुरू होती है चाइना में मनी प्रिंटिंग, तब तक बिटकॉइन पंप होता है। अगर आप देखें चाइनीज ट्रेजरी यील्ड बहुत तेजी से नीचे जा रही है, नीचे की तरफ अगर देखें उसका स्टॉकेस्टिक आरएसआई बिल्कुल खत्म हो चुका है, ऑलमोस्ट पाताल लोक से निकल के आया, छब्बीस दशमलव दो नौ, छब्बीस दशमलव नौ एक पर है इस समय। चाइनीज येन, चाइनीज युआन की, माफ कीजिएगा, ट्रेजरी यील्ड का 10 साल के लिए अगर आप बॉन्ड खरीदते हैं चाइना का तो आपको कितनी यील्ड मिलती है, वो बॉटम हो चुकी है। वो जब जब ऊपर जाती है, चाइना से भी पैसा आता है दोस्तों, चाहे चाइना कुछ भी करे बिटकॉइन के बारे में, चाइना से अमेरिका से बहुत पैसा आता है, और चाइना जो है वो पाताल लोक में जा चुका है। चाइना की यहाँ से वापसी होनी है। Anything that goes up comes down, anything that comes down goes up. China का हो गया इनफ। मैंने आपको कल की लाइव वीडियो में क्या कहा था, मैंने 7-8 अलीबाबा के शेयर खरीदे, ज्यादा अमाउंट के नहीं, पचास साठ हजार रुपए के, but I am accumulating Alibaba जैसे स्टॉक्स जो चाइनीज स्टॉक्स हैं, वेरी इंपॉर्टेंट।
तीन, साढ़े तीन सौ, चार सौ डॉलर के हाई से आया था, इस समय अस्सी डॉलर पे। अलीबाबा दुनिया की सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी है, दिन में अमेजॉन से ज़्यादा ऑर्डर डिप्लॉय करती है। वाई वाई नॉट? हम यहाँ पर एक तरफा वो लकीर के फकीर नहीं कि सिर्फ बिटकॉइन ही या सिर्फ टेस्ला ही या सिर्फ सोलाना ही। We diverse, we buy Indian stocks also, we buy Chinese stocks also, but you have to be patient and learned. ये सब चीज़ें आज नहीं हुई हैं, ये पिछले 20 साल के करियर में आई हैं और 8 साल के active क्रिप्टो investment and consulting से आई है। मैं बोलता आ रहा हूँ, 7 से 8 हज़ार लोगों का क्रिप्टो पोर्टफोलियो में रिव्यू कर चुका हूँ and I know how people think. अगर आप पचास डॉलर जीतना चाहते हैं तो सरल से सवाल का उत्तर दें। इस समय 50 बेसिस पॉइंट रेट कट की सीएमई के हिसाब से, शिकागो मर्केंटाइल एक्सचेंज के हिसाब से क्या संभावना चल रही है? That's very critical, you have to keep watching it. अगर ये संभावना और ऊपर जाती है तो हमारे लिए बुरी खबर है, क्योंकि 50 बेसिस पॉइंट अगर रेट कट नहीं हुआ तो मार्केट डंप लेगी। Keep a watch on that. My job is to tell you कि बी वेरी वेरी केयरफुल। अपना ख्याल रखें, अपने माता पिता का भी ख्याल रखें दोस्तों। धन्यवाद, जय हिंद।